नमस्कार, राज्यसबा टीवी के खास कारक्रव में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ प्रीती सिंग भारत के राजनितिक मंच के चोथे, पांचवे और छटे दशक के जबरदस तूफानी और आकर्शक, बहुचर्चित, सुर्खियों में रहने वाले व्यक्तित्व का नाम था राम मनोहल लोहिया चोथे दशक की पीड़ी, राम मनोहल लोहिया को भारत छोडो आंदोलन के सर्वोच नेता और समाजवाद के अग्रणे व्यक्ति के रूप में जानती है तो पाचवे और छटे दशक की पीड़िया उन्हें स्वाधीन भारत में विरोधी पार्टी के जुझारू, अदबुध भुद्धिमत्था और अदम में बोध गेनेता के रूप में जानती थी लोहिया ने माक्सवादीं और गांधीवादी दार्शनिक विचारों के तालमेल से तत्कालीन भारतिय परिस्थित्यों के नुरूप, समाजवाद की नए रूप रेखा पेश के अपने राजनीतिक सिध्धानतों और विचारों की वज़े से उन्होंने राजनीती में क्रांतिकारी परिवर्तन की बात की वो चुनाओं को सिर्फ सत्ता प्राप्ति का साधना मान कर जनता की सार्व भॉम इच्छा शक्ति की अभिव्यक्ति का माध्यम मानते हैं और अपनी इसे विचार पर अडिक रहते हुए, संसद में लोहिया ने अपने प्रखरवानी और तीखे सवालों के जरिये वो गूंज पैदा की, कि उसकी आवाज आज तक सुनाई देती है। देश की राजनीती में स्वतंतरता आंदोलन के दोरान और स्वतंतरता के बाद ऐसे कई नेता हुए, जिन्होंने अपने दम पर शासन का रुख बदल दिया। अगर जैप्रकाष नारायर ने देश की राजनीती को स्वतंतरता के बाद बदला, तो वहीं रामवणोह लोहिया ने देश की राजनीती में भावी बदलाव की बयार आजादी से पहले ही लादी थी। रामवनोह लोहिया को भारत एक अजे योध्धा और महान विचारक की तोर पर देखता है। अपनी प्रकरदेश भक्ती और समाजवादी विचारों के चलते अपने समर्थकों के साथ ही डॉक्टर लोहिया अपने विरोधियों के बीच भी बेहत सम्मान से देखे जाते थे। आर्थिक, घैर बराबरी, जाति-पाति, जुड़वा राक्षस हैं और अगर एक से लड़ना है तो दूसरे से भी लड़ना जरूरी है। समाज को बराबरी पर लाने और सम्ता मूलक बनाने के लिए ये बात कहने वाले डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, भारतिय स्वतंतरता आंदोलन के प्रमुख नेता होने के साथ ही भारतिय समाजवादी आंदोलन के संस्थापकों में से एक थे। समाजवादी भी इस अर्थ में कि समाज ही उनका कारेक्षेत्र था और वो अपने कारेक्षेत्र को लोगों के कल्यान से महकाना चाहते थे वो चाहते थे कि व्यक्ति व्यक्ति के बीच कोई भेद न हो कोई दुराओ और कोई दिवार न रहे सब लोग समान हो, सब लोग सब का भला चाहें और सब में सब साथ हो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने समाजवाद को एक नया आयाम दिया उसके लिए नय लक्ष निर्धारित किये उन्होंने एक नई सभ्यता के रूप में समाज की परिकल्पना की लेकिन लोहिया ने पूझीवाद और साम्मेवाद से मुक्त समाजवाद की अपनी अवधारना को आगे बढ़ाया लोहिया ने चार गांधिवादी विचारों, सत्याग्रह, साध्य और साधन, छोटी मशीन प्रोध्योगी की और राजनीती विकेंडरी करण के साथ समाजवादी सिध्धान्तों की खोजगी समाजवाद क्या है और क्या नहीं है इसे लोहिया ने विस्तार से बताया उनके मताबित उचों के बारे में क्रोध भी समाजवाद नहीं है और नीचे के बारे में अलगाओ भी समाजवाद में है शोशन के विरोध में करोध और छोटों के बरतिक करुणा का नाम समाजवाद है लोहिया का मानना था कि गैर बराबरी को खत्म करके ही समथा मूलक समाज का निर्मार किया जा सकता है इसके लिए उन्होंने पूझवादी विवस्ता को खत्म कर समाजवाद की स्थापना पर जोर दिया पूझवाद और साम्वाद दोनों की आलोशना करते हुए लोहिया ने आदर्श, समाज और राश्टर के लिए एक तीसरा रास्ता सुझाया उन्होंने देश के सामने समाजवाद का ठोस रूप पेश किया लोहिया ने कहा समाजवाद गरीबी के समान बटवारे का नाम नहीं बलकि समरिधी के ज्यादा से ज्यादा विस्तार का नाम है बिना समता के समरिधी असंभव है और बिना समरद्धी के समता बेकार है लोहिया का समाजवाद समाज में समता और समरद्धी पर आधारिक था लोहिया का साफ तोर पर मानना था कि आर्थिक बराबरी होने पर जाती विवस्था अपने हाप खत्म हो जाएगी और समाजिक बराबरी स्थापित होगी उन्होंने सुझाओ दिया कि जाती विवस्था के खात्मे के लिए समाजिक समता पर आधारित विचार अपनाना होगा समाजिक समरस्था बनाए रखने के लिए जाती विवस्था के खिलाफ लड़ाई घ्रिना से नहीं विश्वास के महौल में होनी चाहिए राम मनोहर लोहिया का समाजवाद हर उन लोग को राश्ट्र की मुख्यधारा में शामिल करने का पक्षधर था जो हाशिये पर खड़े थे वे समाज के अंतिम पंक्ति के अंतिम व्यक्ति के लोकतांत्री कदिकारों के प्रबल हिमायती थे लोहिया ने नाइनसाफी और गएर बराबरी खत्म करने के लिए देश के सामने सब्त करांती का दर्शन रखा इसके तहट पुरुश और महिलाओं में समानता, रंग भेद को खत्म करना, जन्म और जाती आधारित भेदभाओ को समाप्त करना, विदेशी जल्म को खत्म करना और विश्व सरकार का निर्माण, आर्थिक और समानता मिठाना, हत्यारों के इस्तमाल पर रोक लगाने के साथ थी सिविल नाफर्मानी के सिध्धानत का समर्थन करना और निजी आजादी होने वाले आगहात का मुकाबला करना शामिल था लोहिया, इस्तरी पुरुष की बराबरी और समानता के काफी हिमायती थे वे हमेशा इस्तरीयों को पुरुष पराधीनता के खिलाफ आवाज उठाने की हिम्मत देते थे उनका मानना था कि इस्तिरियों को बरावरी का दर्जा देकर ही एक स्वस्त समाज का निर्मान किया जा सकता है उनका मानना था कि वास्तविक समाजवाद तब ही कायम होगा जब उसमें महिलाओं की सहभागिता हो डॉक्टर लोहिया यूरोपिय समाजवाद को एशियाई देशों के लिए उपयोगत नहीं मानते थे उनका मानना था कि एशियाई समाजवादियों को अपनी नीतियां इस महाद्वीब की स्थिति को ध्यार में रखते हुए विविशित करनी चाहिए यही नहीं लोहिया समाजवाद के पुराने स्वरूप में भी विश्वास नहीं करते थे वे उसे एक बीते हुए यूग की बात मांते थे अपनी इस माननेता के अधार पर उन्होंने नव समाजवाद की परिकल्पना दी इस नौ समाजवादी विवस्था के तीन मुल्भूत आधार ने धारित किये गए इसमें सभी उद्योगों, बैंकों और मीमा कंपनियों का राष्ट्रिय करण पूरे विश्व के मानों के जीवनस्तर में सुधार और एक विश्व संसर की इस्थापना शामिल था लोहिया का समाजवाद समानता, स्वतंतरता और न्याय पराधारित था वे इस बात के पक्षधर थे कि समाजवाद के जरिये ही विश्व शान्ती और मानों कल्यान के उन्देश्यों को हासिल किया जा सकता है ब्यूरो रिपोर्ट राज्यसभा टीवी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने केवल स्वाधीन का आंदूलन और समाजवादी आंदूलन में ही सक्रिय भूमिका नहीं निभाई बलकि वो आधुनेक भारती राज्यनीती के प्रखर चिंतत भी थे आजादी से पहले और बाद के दश्कों में उन्होंने भारती राज्यनीती के हर पक्ष को प्रभावित किया राज्यनीती में सुचिता और पारदर्शिता उनकी पहली शर्त थी लोहिया के राजनितिक विचार आज भी राजनिताओं के लिए प्रेढ़ना स्रोत है लोहिया युग पुरुष थे और ऐसे लोगों का चिंतन किसी एक काल और स्थान के लिए नहीं हर युग और पूरी मानवता के लिए प्रासंगे खोता है राजनिती में शुचिता को लेकर वो जीवन भर संगर्श करते रहे यही वज़ा है कि उन्होंने उस समय की कॉंग्रिस पार्टी का एक अधिकार समाप्त करने और उसके चलते समाज में फैल रही बुराईयों को खत्म करने के लिए गैर कॉंग्रिस बाद का आहवान किया और कहा कि जिन्दा कौमें पांच साल इंतजार नहीं कर दी जो 1960 के दशक में जबाहरलाल नहरू और इंदिरा गांधी की सरकारों के लिए था लोहिया ने जीवन भर यही राजुनितिक संदेश दिया कि व्यक्ति और समाज की स्वतंतरता और तरक्की के लिए विवेक पून संगर्ष और रचना जरूरी है 1963 में उपचुनाव के जरीए लोक सभा पहुँचकर उन्होंने धूम मचा दी लोहिया ने तीन आने बनाम 15 आने की बहस के जरीए ततकालीन प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरू को निरुत्तर कर दिया था लोहिया ने कहा था कि किस तरह देश का आम आदमी तीन आने रोज पर गुजर करता है जबकि प्रधान मंत्री के कुट्टे पर तीन आने रोज खर्च होता है और प्रधान मंत्री पर रोजाना पचीस हजार उपए खर्च होता है तमाम सवालों के बावजूद लोहिया अपनी बात पर पूरे साहस के साथ टिके रहे उनका संघर्ष सिर्फ टकराने के लिए नहीं बलकि नई रचना करने और नया विमर्ष खड़ा करने के लिए होता था इसलिए उन्होंने अपने साथियों को राजुनीती के लिए जेल, फावडा और वोट जैसे प्रतीक दिये थे इसमें जेल, संघर्ष का प्रतीक था तो फावड़ा, रचना और वोट लोकतांत्रिक तरीके से सत्ता परिवर्तन का। लोहिया की निर्भीकता किसी भी निराश, हताश, कौम में बिजली की तरह हिम्मत पैदा करने की खशमता रखती थी। लोहिया का राजुनेतिक चिंतन भी उनके समाजवादी दर्शन से ही पैदा हुआ था। राज्जे के महत्व को वे समझते थे और चाहते थे कि वो समाज के हित के लिए काम करे। उनका मानना था कि शक्ती केवल राज्जे के हाथों में नहोंकर निचले स्तर तक यानि गाउं गाउं तक पहुँचे। सत्ता के केंद्री करण और विकेंद्री करण के बीच तालमेल बैठाने के लिए उन्होंने चौखंबा राज्जे की योजना सामने रखी। चौखंबा में गाउं, जिला, प्रांतिये और केंद्री सरकार शामिल हैं। किसी देश का उत्थान वहां की जनता की चेतना और राजुनितिक जागरुपता पर निर्भर करता है। और नागरिकों का सुधार तबी संभव होगा जब स्थानिय स्वशासन को अधिकार देकर उन्हें जवाब देब बनाया जाए। राज्ये और राजुनितिक दृष्टी से उन्होंने धार्मिक राज्ये के स्थान पर धर्म निर्पेक्ष राज्ये का समर्थन किया जो धर्म विरोधी नहीं बलकी सर्व धर्म संभाव पर आधारित था। लोहिया के क्रांतिकारी दर्शन का आधार अन्याय के खिलाफ विरोध करना था उन्होंने आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक, सांस्कृतिक और राजुनेतिक सभी पहलिओं पर अपना दृष्टिकोन और विचार रखा रामनोह लोहिया के आर्थिक विचार उनके समाजवादी चिंतन पर आधारित हैं अपने मानववादे दृष्टिकोन से वो चाहते थे कि जाती, वन, वंश, धर्म, लिंग, संस्कृति और संपत्ति की भेदभाव से मुक्त नय निष्ठ सामाजिक व्यवस्था की स्थापना की जाए ऐसे समाज व्यवस्था की स्थापना के लिए वो क्रांतिकारी दृष्टिकोन को अपनाय जाने को जरूरी मानते थे आम जनता में क्रांतिकारी भावनाओं को जगाना जरूरी है, सामाजिक बदलाव के लिए आम जनता में तडप पहता होनी चाहिए तभी सामाजिक परिवर्थनों के लिए आवशक प्रिष्ट भूमी तैयार हो सकते हैं और यही आगे जाकर समता आधारित शोशन रहित समाजवादी समाज वेवस्था बनाएगा आर्थिक नजरिये से लोहिया का समाजवादी चिंतन पूरी तरह से क्रांधिकारी और मौलिक था उनके इस मौलिक समाजवादी चिंतन का प्रमुख लक्ष जाकी प्रथा को खत्म कर समाजवादी समाज की रचना करना तो था ही इसके जर्गे आर्थिक दरेदरता को नश्ट कर समाज में अमीर गरीब के आर्थिक असमानता की खाई को पाटना भी लक्ष था लोहिया मानते थे कि अमीरी गरीबी की आर्थिक असमानता की खाई से सामाजिक अन्याय पैदा होता है इससे ही सामाजिक व्यवस्था असंतुलित होती है रम्मनोहर लोहिया का साफ मानना था कि आर्थिक अन्याय खत्म होने से सामाजिक समानता के द्वार खोलेंगे यही वज़ा है कि लोहिया के सामाजिक चिंतन में सिर्फ जाती और वर्ण विवस्था का उन्मूलन ही सामाजिक समानिता की स्थापना के लिए जरूरी नहीं था सामाजिक समानिता के लिए आर्थिक नजरिय से आय व्याई की असमानिता को समाप्त करना बेहत जरूरी है इसके लिए खेती हर भूमी का पुनरवित्रण करना, आर्थिक विकेंद्री करन और उत्पादन के साधनों का राश्ट्री करन करके समाजी करन की विवस्था करना ज़रूरी है आर्थिक समानता कायम करने के नजरिये से लोहिया ने संपत्ती आधारित वर्गों के विशेशा दिकारों के समापती पर जोर दिया उन्होंने छोटे बड़े नौकरशाहों और अमीरों के खरचीले जीवन यापन के तौर तरीके पर अंकुश लगाने का समर्थन किया आई व्याई की सीमा का अनुपात एक अनुपात दस के अनुसार नर्धारित करने पर जोर दिया वे सीमा को सरकारी और गैर सरकारी क्षेतर में काम करने वाले लोगों के उपर लगाने के समर्थक थे उनका कहना था कि अपनी आजीविका के लिए सभी व्यक्ति बिना किसी भेदभाव के श्रम करें लोहिया ने अधिक्तम और नियूनितम आय निर्धारन को समाजवादी विवस्था की स्थापना के लिए एक बुनियादी सवाल घोशित किया उन्होंने चाहा कि इसे निश्चित किया जाना उसकी स्थापना के लिए एक अनिवारे शर्थ होनी चाहिए इसके बगाएर हम समाजवादी विवस्था की स्थापना की कलपना नहीं कर सकते इसके साथ ही राम मनोहर लोहिया ने मुल्य या दामबंदी का भी समर्थन किया जिसमें उत्पादन के माध्यम से उत्पाद के साधनों के मालिक जनता का शोशन नहीं कर सके और उच्चत मुल्य पर जनता को जीवन जीने के लिए साधन, सेवक और सामगरी उपलब्ध हो सके लोहिया का विचार था कि इस मुल्य दामबंदी नेती को हकीकत में बदलने के लिए हमें हमारे आर्थिक और सामाजिक जीवन में करांतिकारी परिवर्तन करने पड़ेंगे सरकारी लूट, पूंजी पतियों के मुनाफे और बड़े किसानों के हितों पर जम कर प्रहार करने होंगे इसके लिए लोहिया ने सुझाव दिया कि बंदूकधारी सेना की तरहा ही अन्न और भू सेना का गठन किया जाए ये कृषी और आर्थिक विकास में सहयोग के साथ ही सामाजिक और सांस्क्रतिक खेत्र में समाजवादी परिवर्थन प्रक्रिया में अपनी भागिदारी निभाएगी राम मनोहर लोहिया की राजनीती अनिवारे रूप से उनकी अर्थनीती से जुड़ी हुई थी ये आम लोगों की रोजी रोटी की समस्या से जुड़ी हुई थी इसलिए उन्होंने कहा कि जो लोग ये कहते हैं कि राजनीती को रोजी रोटी की समस्या से अलग रखो तो ये कहना उनका अज्ञान है या बेइमानी है राजनीती का अर्थ और प्रमुक उद्धिश्य लोगों का पेट भरना है जिस राजनीती से लोगों को रोटी नहीं मिलती उनका पेट नहीं भरता वो राजनीती भ्रष्ट, पापी और नीच राजनीती है डॉक्टर लोहिया ने अपने आर्थिक चिंतन को व्यावारिक बनाने के लिए खेती हर भूमी के पुनर वित्रन पर भी बल दिया अधिक से अधिक और कम से कम भूमी के स्वामी में एक और तीन का अनुपात हो उद्योगों की दृष्टी से उन्होंने आर्थिक विकेंद्री करण पर जोर दिया लोहिया बड़े उद्योग की जगह छोटे उद्योग को प्रात्मिक्ता देने के पक्षधर थे उन्होंने कहा कि उद्पात का जादतर काम छोटे छोटे उद्ध्योग में बिजली से चलने वाली मशीनों के जरिये पूरा किया जाना चाहिए इससे हर काम में सक्षम व्यक्ति को रोजगार मिल सकेगा और बेकारी की समस्या का समाधान संभव हो सकेगा उन्होंने कहा कि छोटे-छोटे मशीनिकरित उद्ध्योगों की पद्धिती देश के सामाजक, आर्थिक और सांस्क्रतिक विकास के नजरिये से आवश्यक ही नहीं उप्युक्त भी है और आईए अब एक नज़र डालते हैं राम अनुह लोहिया के जीवन सफर पर भारत की राजनीती में स्वतंद्रता आंदूलन के तोरान और उसके बाद ऐसे कई नेता हैं जिन्होंने अपने तंपर राजनीती का रुख बदल दिया उन्हीं नेताओं में से एक थे डॉक्टर राम मनुहर लोहिया राम मनुहर लोहिया का जन्व 23 मार्च 1910 को उत्तर प्रदेश के फैजाबाद जिले के अकबर बुर्गाउं में हुआ था इनके पिता का नाम हीरालाल और माता का नाम चंदा था राम मनुहर लोहिया के पिता 1920 में बंबई आ गए और उन्होंने लोहिया का दाखिला एक मारवाडी हाई स्कूल में करा दिया राम मनुहर लोहिया ने 1925 में यहां से प्रथम शेणी में मेट्रिक किया 1927 में पनारस हिंदू विश्विद्याले से इंटर किया 1929 में कलकत्ता की एक शिक्षन संस्ता विद्या सागर महाविध्याले से बी एकी परीशा पास की इसके बाद इन्होंने बर्लिन के हुंबर्ट विश्विद्याले से अपने समय के मशूर अर्थशास्त्री प्रफिसर सुमबाट के मार्धरशन में 1932 में नमक का अर्थशास्त विशय पर शोथ प्रबंद लिख कर डॉक्टरेट की उपादी हासल की 1933 में लोहिया जर्मनी से भारत लोटाए 1924 में जब लोहिया सिर्फ 14 बरस के थे तब इन्होंने कॉंग्रिस के कया अधिवेशन में एक प्रतिनिती के रूट में हिस्सा लिया था यहीं से ये गांधिवादी राजनीती से प्रभावित हुए और खुद खादी पहनने लगे 1923 में इन्होंने कलकत्ता में साइमन कमिशन विरोधी आंदोलन में भाग लिया इसी दोरान इनका पंडित जवालाल नहरू से परिजय हुआ और उनके साथ ये जुड़ गए शिक्षा समाब्दकर विदेश से लोटने के बाद ये पूरी तरह से स्वतंतरता संग्राम में कूद पड़े आचार्य नरेंद देव की नितत्व में 1934 में कॉंग्रिस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना हुई समाजवादी आस्था की वज़ा से राम मनुहर लोहिया इस पार्टी में शामिल हो गए और पार्टी के मुख्य पत्र कॉंग्रिस सोशलिस्ट का समपादन करने लगे 1935 में कॉंग्रिस के लटनो अधिवेशन में जावाहर लाल नहरू के नितत्व में कॉंग्रिस के अंदर एक विदेश विभाग की स्थापना की गई इस विभाग का सचिप लोहिया को बनाया गया और इन्होंने इस जिम्यदारी का अच्छी तरह से निर्वाहन किया 1934 में मदभेद के कारण इन्होंने इस पत्र से त्याक पत्र दे दिया 1949 में दूसरे विश्वे युद्ध शुरू होने के बाद राम मनहोर लईया उग्र युद्विरुदी आंदोलन की अगवाई करने लगे इससे 1940 में इन्हें गिराफदार कर दो परस की सजाद दे दी गई गांधी जी के विरोध किया जाने पर 1941 में अंग्रेजी सरकार ने इन्हें रिहा कर दिया 1942 के भारत छोडो आंदोलन में राम मनहोर लईया ने जक्रिय रूप से भाग लिया भूमिगत रहकर आंदोलन को गती देने के लिए कॉंग्रेस रेडियो नाम से गुप्त रेडियो की इन्होंने स्थाप्ना की इसके जरीए प्रिटिश सरकार विरुधी उगर और उत्तेजक प्रचार प्रसार कर आंदोलन कारियों को गुपत रूप से प्रेना और मार्क दरशन देने लगे अंग्रेजों से बचने के लिए लोईया को नेपाल जाना पड़ा जहां इन्हें जैप्रकाश नाराइन जैसे नेताओं के साथ गिरफदार कर लिया गया लेकिन लोईया वहां से जैल से फरार होकर फिर से भारत वापस लोटाए हाला के 1944 में इन्हें बंबई में गिरफदार करके जैल में डाल दिया गया अपरैल 1946 में बिटिश सरकार ने इन्हें रिहा कर दिया जैल से रिहा होने के बाद 1946 में गांधी जी गोवा की मुटि के लिए पुर्दगाली सरकार के खिलाफ आंदोरन शुरू कर दिया गुवा सरकार ने इन्हें गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया महत्मा गांधी के हस्तक्षियक के बाद इन्हें रिहा भी कर दिया गया देश के विभाजन के मूल्ये पर 1947 में आजादी मन्जूर करने के कॉंग्रेस के रवईये से ये छुप्ध हो गए ये देश के विभाजन के पक्ष में नहीं थे सम्विधान सभा का गठन, देश विभाजन और कॉंग्रेस के रवईये से नाराज होकर लोया ने कॉंग्रेस को छोड़ दिया इन्होंने सोशलिस्ट पार्टी को सक्रिय किया और इस पार्टी के तले कई जनहितकारी और जनाधिकार रक्षक आंदोलन को सफलता पूर्वक चलाया आजादी के बाद 1902 तक ये समाजवादी आंदोलनों का संगठन और संचालन करते रहे 1952 से लेकर 1902 तक लोहिया कई बार पंडिक नहरू के खिलाफ चुनाव में खड़े हुए लेकिन इन्हे सफलता नहीं मिली 1963 में अमरोहा निर्वाचन शेत्र से उपचनाव जीत कर राम मनुहर लोहिया पहली बार लोगसभा पहुँचे संसब में इन्हे सरकार की और खास तोर पर नहरू की अपनाई गई विविन नीतियों और कारेक्रमों की जम कर अलोजना की और नहरू को जन्विरोधी करार दिया राम मनुहर लोहिया ने 1964 में महंगाई, दस्टाचार, भाई भतीचाबाद और लाल फीता शाहिज जैसे मुद्धों पर अलग-अलग गलों के साथ मिलकर देश व्यापी बंदी का आयोजन किया और आम जन्ता को इन मुद्धों के प्रती जागरूप करने का प्रयास किया राजियों में गैर कॉंग्रेसी सरकारों की स्थापना संभव हो सकी और गैर कॉंग्रेसवाद भाती राजनीती की एक प्रमुक शक्ती के रूप मुभरने में सफल हुआ राम मनोहर लोईया 1966 में बिमार हो गई थे जाग से पता चला कि इनके गर्दन में भयंकर रोग है 30 सितंबर 1967 को दिल्ली में इनका ओपरेशन किया गया इसके बावजूद इनकी हालत बिगड़ती गई 12 अक्टूबर 1967 को इनका निधन हो गया और इसे के साथ फिलाल इस खास पेशक शमेत नहीं आप हमारे इस कारेक्रम को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और अपने राय और सुझाव हमारे साथ साज़ा कर सकते हैं फिलाल दीजे इजाज़त नमस्कार झाल झाल